Hello guys, welcome back to Mysterious Crime Podcast. Horror, crime, thriller और रोमांचित कर देने वाली कहानियों की दुनिया से एक और नई कहानी लेकर के आया हूं और इस सफर में मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बेंगलोर में एक महिला 1999 में मृत पाई जाती है। उसकी बॉडी तो मिलती है, लेकिन उसका कातिल जिसने उसे मारा था वो कहीं फरार हो गया था। किसी को भी कुछ भी पता नहीं था कि आखिर वो हत्यारा कहाँ चला गया। ठीक इसके सात साल बाद एग्जैक्टली जैसे 1999 में बेंगलोर की महिला मरी थी, ठीक वैसे ही 2006 में भी कर्नाटका में महिलाएं मरने लगी थी। 2006 में तीन महीनों के अंतराल में पांच महिलाओं की हत्या हुई थी और इस बार भी मुजरिम फरार था। किसी को भी मुजरिम के बारे में कुछ भी पता नहीं था कि आखिर मुजरिम है कौन, वो कैसा दिखता है और उसने ये हत्याएं क्यों की। अब यही सब कुछ सोच करके लोग यही मानने लगे थे कि शायद पिछली बार की तरह इस बार भी हत्यारा पुलिस की गिरफ्त से बाहर चला जाएगा, वो गायब हो जाएगा और पुलिस उसे ढूंढ नहीं पाएगी। शायद ऐसा ही होता यदि मुजरिम ने एक छोटी सी बेवकूफ़ी नहीं की होती। उस छोटी सी बेवकूफ़ी की वजह से वो पुलिस के हाथ पड़ जाता है। अब जैसे ही पुलिस उसे गिरफ्तार करती है तो उसके पीछे की कहानी सुनने के बाद वो और अधिक चौंक जाती है। अब पुलिस यही मान रही थी कि इसने पांच से छह लोगों को नहीं बल्कि पंद्रह से बीस महिलाओं का खून किया होगा। आखिर कौन था कातिल? क्या वाकई में सभी हत्याओं के पीछे वही एक हत्यारा था या फिर कोई और भी था? हत्या के पीछे उसका क्या मकसद था? तो चलिए जानते हैं कि वो हत्यारा कौन था। ये रही हत्यारे की तस्वीर। आप इसे देखिए, कितनी सरल स्वभाव की लग रही है। ऐसा लग रहा है कि शायद आपके पड़ोस में जो रहती है वो भी बिल्कुल ऐसे ही होगी। लेकिन इसकी शक्ल पर मत जाइए। इसने पिछले जितने भी हत्याएं हुई है उसके पीछे इसी का हाथ रहा है। ये है KD Kempamma उर्फ cyanide mallika.
KD Kempamma का जन्म 1970 में बेंगलुरु के बाहरी इलाके में स्थित एक गांव कागलीपुरा में हुआ था। KD Kempamma एक बहुत ही गरीब घर में पैदा हुई थी। उनकी फैमिली के बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, या शायद कोई भी उसके साथ अपना रिश्ता रखना नहीं चाहता हो, इस कारण से ये उपलब्ध नहीं है। Kempamma के फादर मजदूरी करते थे और अपना परिवार चलाते थे। उनका परिवार बेहद गरीब था और इस बात को लेकर के Kempamma बहुत गुस्सा करती थी। वो सोचती थी कि आखिर उसे अपने तीन टाइम का भरपेट भोजन क्यों नहीं मिलता है, वो औरों की तरह अच्छे अच्छे कपड़े क्यों नहीं पहन सकती, वो आलीशान घर में क्यों नहीं रह सकती। ये सारी चीज़ें उसके ख्याल में हमेशा घूमते रहती थी और अपने फैमिली पर गुस्सा निकाला करती थी। ठीक उसके विपरीत वो अमीर लोगों से भी उतना ही नफरत करती थी। वो हमेशा सोचती कि अमीर लोगों को ही ये सारी सुविधाएं क्यों मिल रही है, ये सुविधाएं उसके परिवार को क्यों नहीं मिलती। ये सब बातें उसके दिमाग में हमेशा घूमते रहती थी। अब Kempamma के दिमाग में पैसा ही सब कुछ था। वो चाहती थी कि उनकी शादी किसी बड़े अमीर आदमी से हो जाए और उन्हें इस गरीबी के चंगुल से बाहर लेकर के वो उसे वो सारी सुविधाएं दे जो वो अपने सपनों में सोच रखी थी। Kempamma की जब उम्र हो जाती है तब उसके पिता उसकी शादी करा देते हैं। यहाँ पर KD Kempamma की शादी एक ऐसे व्यक्ति से होती है जो Kempamma के ड्रीम जैसे राजकुमार या अमीर आदमी नहीं था, बल्कि एक साधारण टेलर था जो कड़ी मेहनत करके अपने परिवार को पालता था, जो Kempamma के लिए काफ़ी नहीं था। शादी के बाद Kempamma के तीन बच्चे हुए। अब उनका परिवार बड़ा हो गया था, इस कारण हस्बैंड के पैसे से वो घर ठीक से नहीं चल रहा था। इसलिए उन्नीस सौ पंचानवे में KD Kempamma को भी काम करने पड़ते हैं अपने परिवार का पेट पालने के लिए। Kempamma इस समय लोगों के घरों में झाड़ू पोछा लगाने का काम करने लग गई और वो ये सारे के सारे काम बड़ी सोसाइटी के अंदर वाले घरों में ही करती थी। वो इसलिए क्योंकि यहाँ के लोग अमीर थे और वो भी इनके बीच रह करके अपने आप को अमीर फील करती थी। उनके साथ बातें करती, क्योंकि ये लोग अमीर तो थे, इन सभी लोगों के पास बहुत सारे गहने भी थे। वहाँ पर काम करते करते Kempamma को एक आइडिया आता है और वो इस आइडिया से बहुत जल्द अमीर बन सकती थी।
उसने सोचा कि अगर मैं इन सभी घरों से, जिन घरों में वो काम करती थी, उन सभी घरों से एक एक छोटा गोल्ड का आइटम चुरा लूं तो किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा। ये लोग इतने अमीर हैं कि उनको इस चोरी से, इस हुए नुकसान से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला है। और ये आइडिया उसके दिमाग में क्लिक कर गई और उसने ऐसा ही किया। वो हर उस घर से जहां वो काम किया करती थी, एक एक छोटा सोने का आइटम चुराने लगी और वो काफ़ी खुश थी क्योंकि उसे पता था कि सोना महंगा बिकता है। पर Kempamma को यह नहीं पता था कि सोने की असली कीमत कितनी होती है। इसलिए जब पहली बार उसने चुराया हुआ सोना बेचा तो पैसे देखकर उसे बहुत शॉक्ड लगा। उसने इतनी की उम्मीद भी नहीं की थी जितना पैसा उसे मिला था। और Kempamma को अब अपने बचपन का सपना पूरा होते दिख रहा था। Kempamma ये सारे के सारे पैसे लेकर अपने पति के पास गई और उसने अपने पति से कहा कि हम लोग एक चिट फंड का बिजनेस शुरू करते हैं, क्योंकि उसका पति एक ईमानदार व्यक्ति था, इसलिए पैसे लगाने वाले आराम से मिल गए। बहुत सारे लोगों ने अपना गाढ़ा कमाई Kempamma के चिट फंड में डाल दिया, पर 2001 में Kempamma ने इस चिट फंड का सारा पैसा उड़ा दिया। ठीक उसी समय उसने अपने काम करने वाले एक घर से कुछ ज़्यादा ही ज्वेलरी चुरा ली थी, जिसकी भनक उस घर के मालिक को लग गई थी और उस घर के मालिक ने पुलिस में Kempamma के खिलाफ शिकायत दर्ज करा दी थी और Kempamma को गिरफ्तार कर लिया जाता है। और इसी गिरफ्तारी के बाद उसे छः महीने के लिए सजा हो जाती है। छः महीने की सजा काटने के बाद Kempamma अपने घर आती है। जब वो अपने घर पहुंचती है तो उसका पति उसे अपनाने के लिए तैयार नहीं था। वो उससे यहाँ से चले जाने के लिए कहता है और वो इसलिए कहता है क्योंकि जब वो जेल गई थी उस वक्त में उस चिट फंड के पैसे को लेकर के उसका परिवार काफ़ी कुछ सुन चुका था, काफ़ी कुछ परेशानियों को झेल चुका था। इसलिए Kempamma को सीधे तौर पर वहां से चले जाने के लिए उसका पति कहता है। यह सब सुनने के बाद Kempamma वहां से चली जाती है। ये तो थी 2001 की बात। हम दो साल पहले 1999 में आते हैं। October का महीना था। एक 30 साल की महिला जिसका नाम ममता राजन था, वह अपने गांव के मंदिर में पूजा अर्चना करने के लिए रोज आया करती थी, क्योंकि उसके जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी और वो अक्सर शाम के समय में ही मंदिर में आया करती थी, क्योंकि उस वक्त वहाँ पर ज़्यादा भीड़ नहीं होती थी।
वो वहाँ पर बैठ करके मन्नतें मांगती और प्रेयर किया करती थी और कभी-कभी तो घंटों तक शांति में बैठकर बस यूं ही पूजा किया करती थी। यह सारा रूटीन रोजाना का बना हुआ था, जिसे Kempamma ने देख रखा था। वह जानती थी कि किस वक्त ममता इस मंदिर में आती है और कब यहाँ से जाती है। साथ ही उसने यह भी देख लिया था कि ममता अपने गले में सोने का मंगलसूत्र पहनती है, जिस पर Kempamma की नज़र थी। एक दिन जब मंदिर में कोई भी नहीं था तो Kempamma ने ममता जी के मंदिर से बाहर निकलते ही उसे सीढ़ियों पर मार दिया और उसकी बॉडी को वहीं पर छोड़कर उसके गले से मंगलसूत्र निकालकर वहां से भाग गई थी, जिसके बाद उसे कोई भी नहीं पकड़ पाया था, क्योंकि ममता और Kempamma के बीच में कोई कनेक्शन नहीं था और इसे पुलिस ढूंढ नहीं सकी थी। और यही था Kempamma का पहला कत्ल, जिसे पुलिस जोड़ नहीं पाई और ममता का केस यूं ही ठंडे बस्ते में चला गया था। अब आते हैं 2001 में, जब Kempamma को उसका पति घर से बाहर निकाल देता है तो Kempamma सोचती है कि मैं अपने इस गांव में क्यों रहूं। उसने फिर उस गांव को छोड़ करके सिटी की ओर रुख किया और वहां पर बहुत सारे काम की तलाश में इधर-उधर भटकने के बाद उसे एक सोनार की दुकान में काम मिल जाता है। वहां पर उसे पता चलता है कि सोने की असली कीमत क्या है। साथ ही वो यह भी जान जाती है कि सोने को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, उसे प्योर बनाने के लिए जिस केमिकल की आवश्यकता पड़ती है, वो केमिकल सीधे किसी भी आदमी को अधिक डोज में देने से वह मर सकता है, और वो केमिकल था साइनाइड। Kempamma ने 1999 में ममता को ऑब्जर्व किया था तो उसने यह नोटिस की थी कि जब भी कोई व्यक्ति मुसीबत में या परेशानी में होता है तो वो अपने भगवान के पास यानी कि मंदिर में पहुंचकर अपनी समस्याओं के लिए प्रार्थना किया करता है। साथ ही वो साइनाइड के बारे में भी जान चुकी थी और वो अब इन दोनों चीज़ को मिला करके अपने दिमाग में एक आइडिया लाती है और उसी आइडिया को इम्प्लीमेंट करती है। अब Kempamma मंदिरों में जाया करने लगी और यह देखने लगी कि वहाँ पर कौन ऐसे लोग आते हैं जो काफ़ी परेशानी में हैं। साथ ही वो ये भी देखा करती कि क्या वे लोग अमीर हैं या गरीब। यदि वे अमीर हैं तो वो उन पर ज़्यादा फोकस करती। ऐसा करते करते Kempamma को अपना अगला शिकार मिल जाता है और वो अगला शिकार था एलिजाबेथ नाम की एक महिला, जो बावन साल की थी। एलिजाबेथ की अपनी एक ग्रैंड डॉटर थी, जिससे वो बहुत प्यार करती थी और उसकी ग्रैंड डॉटर ही उसकी पूरी ज़िंदगी थी। पर कुछ हफ़्ते पहले एलिजाबेथ की वो ग्रैंड डॉटर घर से गायब हो गई थी, इसलिए वो मन्नत मांगने के लिए, भगवान से प्रे करने के लिए मंदिर आया करती थी, जहाँ पर Kempamma भी थी। Kempamma ने पहले कुछ हफ्तों तक एलिजाबेथ को ट्रेस किया और उससे जानने की कोशिश की कि आखिर उसका दर्द क्या है, वो किस लिए यहाँ पर आया करती है। और धीरे-धीरे उसने एलिजाबेथ से दोस्ती कर ली और दोस्ती करने के बाद जब उसे लगा कि ये पूरी तरह से उसके वश में आ सकती है, तब Kempamma ने एलिजाबेथ से कहा कि उसे एक ऐसी रिचुअल, उसे एक ऐसी विधि आती है जिससे भगवान हंड्रेड परसेंट प्रसन्न हो जाएगा और जैसे ही ये रिचुअल, ये विधि पूरी होती है, तुम्हारी जो खोई हुई ग्रैंड डॉटर है वो बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। लेकिन इस रिचुअल को करने के लिए, इस विधि को करने के लिए कुछ चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा। और उसका पहला कंडीशन ये है कि तुम्हें रिचुअल के समय में विवाह वाली अवस्था में रहना होगा। मतलब साफ है कि विवाह के वक्त जिस प्रकार से सजना संवरना, ड्रेसअप करना, ये तुम्हें करना होगा। और दूसरा कंडीशन ये है कि तुम खुद से भगवान के लिए पकवान बनाकर लाओगी। और लास्ट कंडीशन ये कि रिचुअल वाले दिन तुम पूरे दिन उपवास रखोगी, मतलब सुबह से लेकर शाम तक पानी भी नहीं पी सकती हो। जब व्रत खत्म हो जाएगा तो मैं खुद से ही तुम्हें पानी पिलाऊंगी। उसके बाद ये सारा कुछ संपन्न होने के तुरंत बाद ही तुम्हारी जो खोई हुई डॉटर है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। अब मरता क्या ना करता। जैसे ही Kempamma ने एलिजाबेथ को इन सभी बातों को बतलाया, एलिजाबेथ ने वैसा ही सब कुछ किया। तय दिन में वो ऊपर से नीचे सज संवर करके, गले में पूरी जितनी भी ज्वेलरी है, सोने के गहने हैं, पहन करके और खाली पेट उसी मंदिर पर आ गई जहां पर Kempamma ने कहा था। और जैसे ही वो वहां पर पहुंची, इसके बाद Kempamma ने वहां उस रिचुअल का ढोंग करना शुरू कर दिया। इधर एलिजाबेथ के दिमाग में यही कुछ चल रहा था कि कब उसका यह व्रत, कब ये रिचुअल खत्म होगा और उसके ग्रैंड डॉटर के बारे में जानकारी मिलनी शुरू होगी। दूसरी ओर Kempamma के दिमाग में यही चल रहा था कि कब ये समय समाप्त होगा और वो इसे मार करके जो भी गहने एलिजाबेथ ने पहन रखे हैं लेकर वो वहां से फरार होगी। ये सब करते करते शाम का समय हो जाता है।
अब व्रत का समय खत्म होने वाला था और जैसे ही वक्त बीतता है और Kempamma उसे पीने के लिए पानी देती है, जिसमें उसने पहले से ही साइनाइड मिला रखा था। जैसे ही साइनाइड मिला हुआ पानी एलिजाबेथ पीती है, वो थोड़ी देर बाद मर जाती है और उसे उसी मंदिर में छोड़ करके Kempamma उसके सारे गहने, कीमती सामान लेकर के वहां से रफू चक्कर हो जाती है। इस प्रकार से उसका अगला शिकार 60 साल की यशोधरा थी, जिसे अस्थमा की बीमारी थी। वह भी काफ़ी परेशान चल रही थी और वो हमेशा मंदिर जाया करती और प्रार्थना किया करती थी कि उसकी तबीयत जल्दी ठीक हो जाए। और उसके साथ भी Kempamma ने वही रिचुअल वाली ढोंग करके उसकी भी हत्या करके उसकी ज्वेलरी अपने कब्जे में ले ली और फिर अपनी अगली शिकार की तलाश में दोबारा से जुट गई। ऐसा करते करते उसने अब तक 5 लोगों की हत्या कर दी और जब कभी भी वो इस प्रकार से कांड किया करती, उसके बाद वो अपना नाम और अपना ठिकाना बदल दिया करती थी ताकि किसी को भी इसके बारे में कोई भी भनक या कोई भी जानकारी ना मिल सके। इधर 2006 में ही Kempamma को उसका अगला शिकार मिल जाता है और वो थी रेणुका, जिसकी उम्र 22 वर्ष थी। अभी नई-नई उसकी शादी हुई थी और उसका पति दुबई में काम करता था और वो जब भी छुट्टी होता तो अपनी पत्नी से मिलने के लिए इंडिया आ जाया करता था। इसके बावजूद रेणुका अपने घर में बहुत ही अकेला महसूस करती थी, इसलिए वो अपनी बड़ी बहन मानी के घर रहने चली जाती है। दरअसल मानी और Kempamma एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते थे, क्योंकि अक्सर Kempamma इतने पैसे होने के बावजूद अपने नए शिकार की तलाश में तत्पर रहती थी और वो उसी घरों को चुनती थी जिस घर के लोग बहुत अमीर हैं और उनके पास से उन्हें आसानी से ज्वेलरी या अन्य चीज़ें चोरी करने में आसानी लगे। इसी वजह से Kempamma और मानी की बहुत अच्छी दोस्ती बन गई थी, क्योंकि वो मानी के घर में आया जाया करती थी और उनके यहाँ भी हाउस होल्ड का काम किया करती थी। अब रेणुका अपनी बहन मानी के घर में रहने चली आती है और यहीं पर Kempamma और रेणुका की पहली मुलाकात होती है। यहीं Kempamma के काम करते समय में ही Kempamma को यह जानकारी होती है कि रेणुका अपनी शादी के बाद काफ़ी नर्वस है और उसके नर्वस होने का कारण सिर्फ और सिर्फ एक ही है और वो कारण था उसे पहला संतान के रूप में लड़का ही हो। इस चीज़ को जैसे ही Kempamma जानती है तो उसे रेणुका के रूप में अगला शिकार नजर आता है और वो फिर अपना ताना बाना, अपना जाल बुनना शुरू करती है।
उसने सबसे पहले रेणुका को अलग करके उनसे कहा कि उसे एक ऐसी रिचुअल आती है, यदि उस रिचुअल को वो पूरा करेगी तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि उसका पहला संतान लड़का ही होगा। चूँकि रेणुका पहले से काफ़ी नर्वस थी तो उसे एक आस नजर आती है और वो इस बात पर तैयार हो जाती है जो Kempamma कहती है। सात दिसंबर 2006 को अचानक रेणुका अपने घर से गायब हो जाती है। साथ ही साथ उसके घर की जितने भी ज्वेलरी है वो भी गायब थे। इसलिए रेणुका की बहन मानी को सबसे पहला शक Kempamma पर जाता है और वो Kempamma के खिलाफ पुलिस में कंप्लेंट दर्ज कर देती है। कुछ दिनों के बाद यानी 29 दिसंबर 2006 को जब रेणुका का पति दुबई से वापस आता है और रेणुका की गुमशुदगी की रिपोर्ट पुलिस में दर्ज करा देता है। अब पुलिस उन रिपोर्ट्स के आधार पर रेणुका को तलाशती है, साथ ही साथ Kempamma को भी वो ढूंढने में लग जाते हैं। लेकिन इधर Kempamma तो उन्हें नहीं मिलती है, पर इधर रेणुका की डेड बॉडी पुलिस को मिलती है। चूंकि मानी और Kempamma काफ़ी क्लोज हो चुके थे, इसलिए मानी को Kempamma के नाक नक्श और उसके हाव भाव के बारे में बहुत कुछ जानकारी थी, इसलिए उसने पुलिस को इस बारे में सारा डिस्क्रिप्शन दे दिया। अब जैसे ही रेणुका की स्टोरी अखबार में छपती है तो उसे पढ़ करके बहुत सारे फैमिली के लोग पुलिस के सामने आते हैं और उन लोगों ने पुलिस से कहा कि हमने भी इस औरत को देखा है। और इस प्रकार से वे लोग सिर्फ यही बतला रहे थे कि जो डिस्क्रिप्शन में है वो महिला बिल्कुल एक है, सिवाय उसके नाम के। अब पुलिस को Kempamma को ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल हो गया था। ऐसा करते करते लगभग दो साल बीत जाते हैं। अब समय आ गया था 31 दिसंबर 2008। इधर पुलिस को एक खबर मिलती है कि एक जयमा नाम की लेडी लोकल में कुछ हफ्तों से बहुत बड़ी अमाउंट में ज्वेलरी बेच रही है और इसी क्रम में वो एक दूसरे ज्वेलरी शॉप में अपने ज्वेलरी को बेचने जाती है तो उस ज्वेलरी शॉप का मालिक उस ज्वेलरी को देखकर पहचान लेता है और उसे याद आता है कि उसने ठीक वैसा ही ज्वेलरी की तस्वीर अखबार में देखी थी और उसने तुरंत ही इस बारे में पुलिस को टिप दे देता है और उसी टिप के आधार पर पुलिस उस जयामा नाम की लेडी को ढूंढने में लग जाती है।
इधर जैसे ही जयम्मा को इस बारे में पता चलता है कि पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई है, तो वो किसी प्रकार से अपनी सारी ज्वेलरी को बिक्री करने के बाद बस स्टैंड चली जाती है ताकि वो वहां से फरार हो सके। पुलिस की टीम त्वरित कार्रवाई करने के लिए बस स्टैंड पहुंच जाती है और वहीं पर जयम्मा नाम की वो महिला उन्हें खड़ी मिलती है। पुलिस उन्हें हिरासत में ले लेती है। ये जयम्मा कोई और नहीं बल्कि Kempamma ही थी। अब जैसे ही Kempamma को पुलिस हिरासत में लेती है तो सबसे पहले उससे सवाल करती है कि क्या तुमने ही इन सभी महिलाओं की हत्या की है? तो उसने बहुत ही आसानी से यह सब कुछ स्वीकार कर लिया, जिसकी पुलिस को जरा सी भी उम्मीद नहीं थी। वह तो सोच रही थी कि शायद Kempamma ये स्वीकार नहीं करेगी, लेकिन उसने बहुत ही आसानी से यह स्वीकार कर लिया। पुलिस उससे पूछती है कि आखिर तुमने यह सब क्यों किया? इस पर Kempamma कहती है कि उन्हें सिर्फ चोरी करनी थी और उसका सिर्फ और सिर्फ ज्वेलरी से ही मतलब था। उस महिला से उसकी कोई भी पर्सनल दुश्मनी नहीं थी। उस महिला के पास जो कुछ भी चीज़ थी वो उसे चाहिए थी, इसलिए उसे मार करके उसने उन सभी चीज़ों को अपने लिए ले लिया। अब पुलिस Kempamma से कहती है कि तुम उन्हें साइनाइड दे करके मारने के बजाय बेहोश करके भी उनका सामान लूट सकती थी और भाग सकती थी। इस पर Kempamma कहती कि उन्हें सबसे ज़्यादा ज्वेलरी एक ही टाइम पे कलेक्ट करने थे, इसलिए वो उन्हें मार डालती। साथ ही यह भी वो सोचती कि कहीं ये लोग पुलिस में जा कर के उसके खिलाफ कंप्लेन ना कर दे। पुलिस Kempamma से कहती है कि अब तक तुमने कितनी महिलाओं का कत्ल किया है, क्योंकि दो साल पहले रेणुका कत्ल के केस को पुलिस सुलझा रही थी और इस दौरान दो साल बीत गए थे, तो हो सकता है कि इस दौरान Kempamma ने और भी कत्ल किए होंगे। इस पर Kempamma बगैर कुछ कहे अपना सिर नीचे झुका देती है। अब पुलिस वालों को कोई भी आइडिया नहीं था कि अब तक Kempamma ने कितनी महिलाओं की इसी प्रकार से हत्या की है। पुलिस अब यही मान रही थी कि 20 से 22 लोगों की हत्या अवश्य ही इसने की होगी। पुलिस Kempamma के खिलाफ चार्जशीट दायर करती है और उन्हें कोर्ट में पेश करती है।
कोर्ट 2012 में Kempamma को फांसी की सजा सुनाती है, लेकिन 2013 और 14 के बीच कोर्ट ने यह फैसला वापस ले लिया और उसे लाइफ इम्प्रिजनमेंट की सज़ा सुना दी। मतलब जब तक वो जिंदा रहेगी वो उसी काल कोठरी में अपनी पूरी ज़िंदगी बिताएगी। ऐसा कोर्ट ने इसलिए किया क्योंकि Kempamma ने कहीं भी कोई भी झूठ नहीं बोला। वो आसानी से अपने सारे गुनाहों को कबूल करती गई। उसे cyanide mallika का नाम दिया गया था और लोगों का कहना है कि उसने कभी ना कभी शिकार के लिए जब अपना नाम बदला होगा उस वक्त मल्लिका नाम रखा था। आज भी cyanide mallika यानी Kempamma बेंगलुरु की परप्पना अग्रहारा सेंट्रल जेल में आजीवन कारावास की सजा काट रही है। यह कहानी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बतलाएं और हाँ, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।